सिंघम रिटर्न्स, ये कोई फिल्म की फिल्म का नाम नहीं है, हालांकि फिल्म का नाम भी है, लेकिन हम बात कर रहे हैं बिहार के सिंघम shivdeep lande की। जी हाँ, shivdeep lande वापस आ गए हैं। इस्तीफा उन्होंने दिया था, लेकिन इस्तीफा नामंजूर हो गया है और उन्हें फिर से पूर्णिया आईजी के पद पर नियुक्त किया गया है। पूर्णिया आईजी नियुक्त होते ही एक्शन में shivdeep lande आ गए हैं और उन्होंने डीएसपी एसपी को एक पत्र लिखा है जिसमें तनिष्क लूटकांड मामले में पुलिस की उदासीनता पर उन्होंने सवाल खड़े किए हैं और एक संकेत दिया है कि वैसे पुलिस अधिकारी जो उदासीन हैं, जो लापरवाह हैं, उन पर कार्रवाई करिए, एसपी को उन्होंने कहा है। बिहार के मशहूर आईपीएस अधिकारी और पूर्णिया के आईजी shivdeep lande इन दिनों अपने इस्तीफे को लेकर चर्चा में हैं। हाल ही में उन्होंने अपनी पत्नी गौरी के जन्मदिन पर एक सोशल मीडिया पोस्ट किया जो काफ़ी वायरल हो रहा है। इसमें shivdeep lande ने बताया है कि आईपीएस की नौकरी छोड़ने के पीछे उन्हें कहां से प्रेरणा मिली, इसकी क्या वजह है। उन्होंने इसके पीछे अपनी पत्नी की त्याग की भावना को कारण बताया है। बता दें कि लांडे ने बीते 19 सितंबर को भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस से इस्तीफा दिया था। इसकी घोषणा भी उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए ही की थी। मूल रूप से महाराष्ट्र के रहने वाले shivdeep wamanrao lande 2006 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। वे फिलहाल पूर्णिया रेंज के आईजी पद पर तैनात हैं। शुक्रवार को उन्होंने अपनी पत्नी गौरी को जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए एक post social media platform Facebook पर शेयर किया। इसमें उन्होंने लिखा कि त्याग शब्द किताबों में पढ़ना या फिर दूसरों को प्रवचन देने में ही अच्छा लगता है, लेकिन गौरी का त्याग ही जिसकी वजह से उन्होंने भारतीय पुलिस सेवा से त्याग पत्र यानी इस्तीफा देने और बिहार में अपना अगला समय बिताने का निर्णय लिया। शिवदीप ने आगे कहा, गौरी का मेरे इस निर्णय के प्रति समर्पण, अहरा के साथ खुद के दायित्व संभालने की जिम्मेदारी लेना और मेरे बिहार के प्रति संवेदना को समझना, मैं इनके आगे कुछ कहने के लिए शब्द नहीं ढूंढ सकता हूं। गौरी को जन्मदिन की दिल से शुभकामनाएं। shivdeep lande ने एक बार फिर स्पष्ट कर दिया है कि वे आईपीएस की नौकरी छोड़ने के बाद भी बिहार में ही रहेंगे। हालांकि वे किस क्षेत्र में काम करेंगे यह अभी तक संशय बना हुआ है। पिछले महीने उनके इस्तीफे के बाद राजनीति में जाने की अटकलें चल रही थी, जिनका खंडन खुद लांडे ने कर दिया था। ये कहा जा रहा था कि shivdeep lande पीके की जनसुराज से जुड़ सकते हैं, लेकिन लांडे ने खुद इसका खंडन किया। उन्होंने कहा कि राजनीति में जाने की उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है और ना ही किसी राजनीतिक पार्टी से उनकी बातचीत हो रही है। अब जो खबर आ रही है कि लांडे का इस्तीफा नामंजूर कर लिया गया है और उन्हें फिर से पूर्णिया आईजी के पद पर नियुक्त किया गया है। फिर से पूर्णिया के आईजी बनते ही shivdeep lande एक्शन में नजर आ रहे हैं। उन्होंने तनिष्क लूटकांड मामले में पूर्णिया पुलिस की घोर लापरवाही पर दुख जाहिर किया है और भड़के हुए हैं पूर्णिया पुलिस पर। और जिस तरीके से उन्होंने डीएसपी समेत दर्जन भर पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई करने की मांग की है एसपी से। एसपी को उन्होंने एक पत्र लिखा, पूर्णिया आईजी कार्यालय से एक पत्र जारी हुआ जिसमें एसपी को कहा गया कि आप ऐसे पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई करें जो सिर्फ खाना पूर्ति कर रहे हैं, जांच के नाम पर खाना पूर्ति हो रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा लूट हुई तनिष्क में और व्यस्तम इलाके में तनिष्क में लूटकांड हुई, लेकिन पुलिस को मिला तो सिर्फ एक अंगूठी, जिस पर shivdeep lande खफा हैं। shivdeep lande पुलिस की कार्यशैली पर खफा हैं। अब देखने वाली बात होगी कि लांडे के पत्र से क्या कुछ होता है, एसपी कितने पुलिसकर्मियों को सस्पेंड करते हैं, किन पर कार्रवाई होती है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन लांडे के पत्र से कई पुलिसकर्मी पूर्णिया में टेंशन में आ गए हैं। तो लांडे एक्शन में हैं और पूर्णिया पुलिस टेंशन में है। और इस्तीफे को लेकर जो उन्होंने पोस्ट किया है इसका हमने आपको बताया कि किस तरीके से उन्होंने अपनी पत्नी के जन्मदिन पर उन्हें शुभकामनाएं दी और अपने इस्तीफे को लेकर भी बातें कही। तमाम अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।